Hello students, be ready with your Sanskrit text book. Open to page 83, पंचदशः पाठः मातुल चंद्र। हम इस पाठ का सबसे पहले शब्दार्थ देखेंगे। मातुल चंद्र चंदा मामा, कुतः कहाँ से, अतिशय विस्तृतः अति विशाल, दृश्यते दिखता है दिखती है, क्वचित कहीं भी, प्रयास्यसि जाओगे जाओगी, गेहम घर को, किरसी बिखेरते हो बिखेरती हो, धवलम सफ़ेद, चंद्रिका वितानम फैली हुई चांदनी, तारक खचितम तारों से शोभित, सित परिधानम सफ़ेद वस्त्र, मह्यम मुझे, त्वरितम शीघ्र, एहि आओ, श्रावय सुनाओ, वर्धय बढ़ाओ। अब लेसन देखेंगे हम। मातुल चंद्र, मातुल मीन्स मामा, चंद्र मीन्स चंदा, चंदा मामा। इस पाठ में एक बच्चा चंदा मामा से क्वेश्चन कर रहा है और क्या क्वेश्चन कर रहा है हम देखेंगे। कुतः आगच्छसि मातुल चंद्र, कुतः कहाँ से, आगच्छसि आते हो, और इसका सब्जेक्ट क्या होगा त्वम, त्वम आगच्छसि तुम आते हो। मातुल चंद्र हे चंदा मामा, मातुल चंद्र संबोधन एक वचन, तो हे चंदा मामा तुम कहाँ से आते हो। कुत्र गमिष्यसि मातुल चंद्र, कुत्र कहाँ, गमिष्यसि जाओगे, त्वम गमिष्यसि तुम जाओगे। मातुल चंद्र हे चंदा मामा, हे चंदा मामा तुम कहाँ जाओगे। अतिशय विस्तृत नीलाकाशः, अतिशय बहुत, विस्तृत विशाल, नीला आकाशः नीले रंग का आकाश। सो वो आकाश कैसा है? नीले रंग का है और बहुत ही विशाल है। नैव दृश्यते क्वचित अवकाशः, नैव न प्लस एव नहीं ही, दृश्यते दिखता है, क्वचित थोड़ा सा, अवकाशः छुट्टी होता है। और यहाँ पर वेकेंट प्लेस देखेंगे कि यहाँ आकाश में थोड़ी सी भी खाली जगह नहीं दिखती है जहाँ से तुम आ जा सकते हो।
कथम प्रयास्यसि मातुल चंद्र, कथम कैसे, प्रयास्यसि जाओगे, मातुल चंद्र हे चंदा मामा, हे चंदा मामा तुम कैसे जाओगे? आ तो गए हो, जाओगे कैसे? कुतः आगच्छसि मातुल चंद्र। फिर से बच्चे का प्रश्न है, कहाँ से आते हो हे चंदा मामा? कथमायासि न भो मम गेहम। कथम क्यों, आयासी आते हो, न नहीं, भो संबोधन है, रे अरे भो अई, मम मेरे, गेहम घर को, हे चंदा मामा अरे तुम क्यों नहीं मेरे घर आते हो? मातुल किरसी कथम न स्नेहम। मातुल संबोधन एक वचन, हे मामा किरसी बिखेरते हो, कथम क्यों, न नहीं, स्नेहम प्रेम, तुम प्रेम को क्यों नहीं बिखेरते हो? जब आपके घर में मामा आते हैं तो आप लोग खुश हो जाते हो। उसी प्रकार जब चंदा मामा इस बच्चे के घर में आएगा तो वो खुश हो जाएगा। इसीलिए वो प्रश्न करता है कि तुम मेरे घर क्यों नहीं आते हो और स्नेह क्यों नहीं फैलाते हो? कदा आगमिष्यसि मातुल चंद्र। कदा कब, आगमिष्यसि आओगे, मातुल चंद्र हे चंदा मामा, हे चंदा मामा तुम कब आओगे? कुतः आगच्छसि मातुल चंद्र, हे चंदा मामा तुम कहाँ से आते हो? धवलम तव चंद्रिका वितानम। धवलम मीन्स सफ़ेद, तव मीन्स तुम्हारा, चंद्रिका वितानम फैली हुई चांदनी, तुम्हारी जो फैली हुई चांदनी है वो कैसी है? सफ़ेद है। आसमान में चंद्रमा है और उसकी चांदनी फैली हुई है तो वो सफ़ेद है। तारक खचितम सित परिधानम। तारक खचितम तारों से जड़ित, सित परिधानम सफ़ेद वस्त्र, परिधान मीन्स वस्त्र, और उस चंदा मामा का वस्त्र कैसा है? सफ़ेद है और उसमें तारे जड़े हुए हैं। मह्यम दास्यसि मातुल चंद्र। बच्चा क्वेश्चन करता है कि हे चंदा मामा, मह्यम मीन्स मुझे, मुझको, दास्यसि तुम दोगे, मातुल चंद्र हे चंदा मामा, हे चंदा मामा तुम मुझको दोगे। कुत आगच्छसि मातुल चंद्र, कहाँ से आते हो हे चंदा मामा। त्वरितम एहि माम श्राव्य गीतिम। त्वरितम एहि, त्वरितम मीन्स तुरंत, एहि आओ, माम मुझको, श्राव्य सुनाओ, गीतिम गीत।
जल्दी से आकर मुझको गीत सुनाओ। प्रिय मातुल वर्धय में प्रीतिम। हे प्रिय मामा, वर्धय बढ़ाओ, मैं मेरे प्रेम को बढ़ाओ। जब मामा आएँगे खुश हो जाएँगे बच्चे और बच्चे मामा से बहुत अधिक प्रेम करने लगेंगे। उसी तरह से वह बच्चा पूछता है, कहता है चंदा मामा को कि मेरे घर आकर मुझे गीत सुनाओ और मेरे प्रेम को बढ़ाओ। किन्ना आयाससी मातुल चंद्र, हे चंदा मामा, किन क्या, न नहीं, आयाससी आओगे, तुम आओगे। हे चंदा मामा, हे चंदा मामा क्या तुम नहीं आओगे? कुतः आगच्छसि मातुल चंद्र, कहाँ से आते हो हे चंदा मामा। एक बार हम फिर से देखते हैं। कुतः आगच्छसि मातुल चंद्र, कुत्र गमिष्यसि मातुल चंद्र। अतिशय विस्तृत नीलाकाशः नैव दृश्यते क्वचित् अवकाशः। कथं प्रयास्यसि मातुल चंद्र, कुतः आगच्छसि मातुल चंद्र। कथमायासि न भो मम गेहं, मातुल किरसि कथं न स्नेहं। कदा आगमिष्यसि मातुल चंद्र, कुतः आगमिष्यसि मातुल चंद्र। धवलं तव चंद्रिका वितानं, तारकखचितं सितपरिधानं। मह्यं दास्यसि मातुल चंद्र, कुतः आगच्छसि मातुल चंद्र। त्वरितम् एहि मां श्रावय गीतिं, प्रिय मातुल वर्धय मे प्रीतिं। किन्ना यास्यसि मातुल चंद्र, कुतः आगच्छसि मातुल चंद्र। आपको ट्रांसलेशन और क्वेश्चन आंसर्स पीडीएफ में दे दिया गया है। आप एक लाइन संस्कृत में लिखेंगे और एक लाइन हिंदी में ट्रांसलेशन लिखेंगे। Thank you students.